हमारे आस्पिटल में एक बड़ा मुबारक दिन है कि हमने काडियालिजी सुपर स्पेशालिटी सर्विसिज के लिए आर्टिमिस आस्पिटल गुरुगराम के साथ टाइप करके एक सेंटर खोला है जिसको हम एसकॉम्स आर्टिमिस हाट केर सेंटर के नाम से जानेंगे इसमें जो हमारे काडियालिजी की सर्विसिज हैं सारी एडवांस्ट और बेसिक दोनों सर्विसिज अवेलेबल रहेंगी और 24-7 यह सर्विसिज अवेलेबल रहती है इवन रात को किसी को कोई काडियक प्रॉब्लम हो जाती है किसी पेशन को भी उसको हॉस्पिटल लेके आत आते हैं यहां पर और इमिजेटली उनको देख उनको एटेंड किया जाता है तो इसके लिए आज डॉक्टर मनेंदर संदू हमारे पास मंजिंदर संदू स्वरी मंजिंदर संदू हमारे पास आये हुए हैं एक डिरेक्टर है काडियक हाट हाट सेंटर आर्टमिस है और पास डॉक्तर करन डैंग है जो पिछले आज साफ्ट लॉंच हमने किया था को फेडिरी में उसके बाद से यह अच्छा काम कर रहे हैं और तक्रीबण कफी इन्होंने काडियक प्रेजर कर लिए हुए हैं यहां पर इसके साथ ही अभी आज डॉक्स साब की इंटर्वेंशन के बाद एक इसकी फॉर्मल लॉंचिंग आज हुई है मैं डॉक्टर संदू, डिरेक्टर काडियोलजी एंड डिरेक्टर आर्टेमस काडिया केर हमारी आर्टेमस हॉस्पिटल गुरगाओं ने एक जॉइंट विंचर बनाया है फिलिप्स कंपनी के साथ, जिसके अंदर आर्टेमस काडिया केर को काडियाक सेंटर शुरू करने हैं जहां पर भी कॉलिटी काडियाक केर उपलब ना हो या डिफिशेंट हो तो ऐसे चलते हुए हमने 6-7 सेंटर खोल रखे हैं कुछी समय पहले हमने यहां पर S.Com के साथ यह टै किया कि हम यहां पर भी काडियोजी सेंटर खोलेंगे हमारा सेंटर कुछ देर पहले शुरू हो गया है काफी सारे केसे हो गए हैं यहां पर और हमारे पास एक बड़ी एक्सपिरियंस टीम है of interventional cardiologists जैसे की Dr. नीरज गुपता, Dr. वरुन गुपता, Dr. करन डाएंग, ये बहुत ही, इनको कुछ training भी दे गई है हमने, अपना main center में, प्लस ये एक बहुत ही अच्छा level का काम कर रहे हैं, they are available 24-7, कभी भी किसी को जरूरत हो heart treatment की, they are available and इन्होंने काफी सारे heart attack patients की angioplasty, emergency में यहाँ पे अल्रेडी कर रखी है और आज हमने एक बहुत बड़ा continuing medical education program रखा है, to officially launch this association between Artemis and ASCOMS, एक CME रखी है, और हम इसके मद्यम से इसको officially launch कर रहे हैं, और हमारा मकसद रहेगा कि ये center में और काफी सारे patients जो जम्मू से भी बाहर जाते थे कारिये treatment के लिए, वो सारे की treatment यहीं पर हमारा center यहाँ पर impaneled है, सारी central government schemes के साथ, जैसे की आयोश्मान, आर्मी वाली scheme, जैसे की ECHS, central government scheme, जैसे CGHS, हमारा मकसद यह है कि maximum number of patients का treatment हो सके, तो हमने सारी impaliments, central schemes के लिए रखी है, और कोई भी patients जो इनके beneficiary हैं in schemes के यहाँ पर आके treatment उपलाउद कर सकते हैं, आईश्मान कार्ड वाले, आईश्मान कार्ड हमारे पास accepted है, और उससे treatment हो रही है, और हम चाहेंगे कि सारे के सारे patients की treatment आराम से यहाँ पर हो सके.